दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। आज की वीडियो हमारी abhimanyu vadh पे है। महाभारत का युद्ध चल रहा था, कौरवों ने चक्रव्यूह की रचना करी थी, तो चुनौती मिली, या तो चक्रव्यूह तोड़ो या फिर हार मान लो। तभी एक वीर योद्धा आया जिसकी किसी को उम्मीद भी नहीं थी, और वो था अर्जुन पुत्र अभिमन्यु। और यही अर्जुन पुत्र अभिमन्यु ने तोड़ा था चक्रव्यूह। ऐसा समय शायद कभी न आता यदि अर्जुन वहाँ होते। अर्जुन जिसने अकेले ही कौरवों के सेना में हाहाकार मचा रखा था। पितामह भीष्म धाराशाही हो चुके थे। अब द्रोणाचार्य ने सेनापति संभाला था। दुर्योधन को अर्जुन का पराक्रम देख चिंता होने लगी। तब दुर्योधन ने गुरु द्रोणाचार्य से विचार विमर्श कर कर अर्जुन को युद्धभूमि से दूर ले जाने की बात सोची। उसने ससम संसप्तकों से कहकर कुरुक्षेत्र से दूर लड़ने की चुनौती दिलवाई और उसे वहां से हटा दिया। इसलिए पांडवों की इज्जत की रक्षा के लिए वीर अभिमन्यु को आगे आना पड़ा। युधिष्ठिर ने अर्जुन पुत्र अभिमन्यु को समझाया, पुत्र, तुम्हारे पिता के सिवा कोई भी चक्रव्यूह भेदने की क्रिया नहीं जानता, फिर तुम ये कैसे कर पाओगे? लेकिन अभिमन्यु जिद करके बैठा था। उसने कहा, आर्य, आप मुझे बालक न समझे, मुझमें चक्रव्यूह भेदने का पूर्ण साहस है। पिताजी ने मुझे चक्रव्यूह के अंदर जाने की क्रिया तो बताई है, किंतु बाहर आने की नहीं। किंतु मैं अपने साहस और पराक्रम के बल पर चक्रव्यूह को तो भेद दूंगा। आप चुनौती स्वीकार करें। युधिष्ठिर ने फिर अभिमन्यु को समझाने की बहुत कोशिश की, परंतु अभिमन्यु कुछ भी सुनने को तैयार न था। अतः यह निर्णय लिया गया कि अभिमन्यु को चक्रव्यूह तोड़ने के लिए भेजा जाएगा। अभिमन्यु की सहायता के लिए धृष्टद्युम्न और सात्यकी को भेजा गया। अभिमन्यु ने पहले द्वार पर बाणों की वर्षा करते हुए उसे तोड़ दिया और व्यूह के अंदर घुस गया। भीमसेन और सात्यकी अभिमन्यु के साथ अंदर न जा सके। अभिमन्यु किसी प्रचंड अग्नि की भांति सबको जलाता हुआ आगे बढ़ा चला जा रहा था। सभी महारथी अपने हर बल का प्रयोग कर चुके थे, लेकिन कोई भी उसे रोकने में असमर्थ था। अभिमन्यु हर द्वार को एक खिलौने की भांति तोड़ता हुआ बिना किसी समस्या के आगे बढ़ रहा था। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को। जिसे द्रोण, दुर्योधन और कर्ण चिंतित हो गए। उन्होंने द्रोणाचार्य से कहा कि अभिमन्यु तो अपने पिता की भांति बहुत पराक्रमी है, उसे जल्दी ही नहीं रोका गया तो हमारी योजना असफल हो जाएगी। अब तक अभिमन्यु बृहद्रथ और दुर्योधन के पुत्र लक्ष्मण को यमलोक पहुंचा चुका था। कर्ण दुशासन को पराजित कर राक्षस अलम्बुश को उसने युद्ध क्षेत्र से खदेड़ दिया था। जब कौरवों ने देखा कि उनका कोई भी प्रयत्न सफल नहीं हो रहा तो उन्होंने उन्होंने चल रहे चल छल करने की सोची। सभी महारथियों ने, जिनमें अश्वत्थामा, कृपाचार्य, कृतवर्मा, कर्ण, बृहद्रथ और दुर्योधन थे, उस पर आक्रमण कर दिया। इन सब के बीच गिरने के बाद भी अभिमन्यु अपना रण कौशल दिखाता रहा। कर्ण ने अपने बाणों से उसका धनुष तोड़ डाला, भोज ने उसका रथ तोड़ दिया और कृपाचार्य ने उसके रक्षकों को मार गिराया। अब अभिमन्यु पूर्ण रूप से निहत्था था। कुछ ही क्षणों में उसके हाथ में एक गदा आ गई। उसने गदा से कई योद्धाओं को मार गिराया, लेकिन अकेला अभिमन्यु इन सबसे कब तक लड़ पाता। तभी अचानक दुशासन के पुत्र ने पीछे से एक गदा अभिमन्यु के सर पर मारा। अभिमन्यु उसी क्षण नीचे गिरा और उस वीर ने वही प्राण त्याग दिए। इस प्रकार एक वीर अर्जुन पुत्र अभिमन्यु के जीवन का अंत हुआ। इसलिए आप अपने जीवन को योद्धा की तरह जिए, ताकि लक्ष्य हासिल हो या न हो, समाज में आपकी एक अलग पहचान जरूर बन जाए। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू गाइस, सब्सक्राइब करो।